बाई और बेहनों ये परिवार चलेट परिवारबादी परिवार के लिए जीने मरने वाली पार्टियों विकास की भी विरोधी है और विरासत की भी विरोधी है कि आपने देखा होगा कि कॉंग्रेश राम मंदिर से कितनी नफरत करती है कॉंग्रेश और उनकी पूरी इकोसिस्टेम अगर कहीं मों से राम मंदिर भी निकल गया तो चिल्लाने लग जाती है रात दिन चिल्लाती है कि राम मंदिर बीजेपी के लिए चुनावी मुद्दा है राम मंदिर न कभी चुनाव का मुद्दा था न चुनाव का मुद्दा है और नहीं कभी चुनाव का मुद्दा बनेगा अरे राम मंदिर का संगर तो तब से हो रहा था जब भाजपा का जन्म भी नहीं हो रहा था राम मंदिर का संगर तो तब से हो रहा था जब यहां अंग्रेज सल्तनत भी नहीं आई थी राम मंदिर का संगत पांसो साल पुराना है जब कोई चुनाव का नामों निशान नहीं था जब विदेशी आकरांताओं ने हमारे मंदिर तोड़े तो भारत के लोगों ने अपने धर्मस्तालों को बचाने की लड़ाई लड़ी वर्षों तक लोगों ने अपनी ही आस्ता के लिए क्या-क्या नहीं जेला कॉंग्रेस और उसके सहियोगी दलों के नेता बड़े-बड़े बंगलों में रहते थे लेकिन जब राम लला के टेंट पजलने की बात आती थी तेंट पर जो टांट पत्री वो बदलने की बात आती थी तो लोग मूँ फेर लेते थे अदालतों की धंकिया देते थे बारिश में राम लला का टेंट पकता रहता था और राम लला के भक्त तेंट बदलवाने के लिए अदालतों के चक्कर काटते रहते थे ये उन करोडों अर्बों लोगों की आस्ता पर आगा था जो राम को अपना आराज्य कहते हैं और हमने इनी लोगों से कहा कि एक दिन आएगा जब राम लला भक्त मंदिर में बिराजेंगे और तीन बाते कभी भूल नहीं सकते एक पांसो साल के अविरत संगर्ष के बाद ये हुआ है आप सहमत हैं 500 साल के अविरत संगर्ष के बाद हुआ है आप सहमत है दूसरा पूरी न्याई प्रक्रिया की कसोपी से कश करके न्याई के तराजु से तोल करके अदालत के निर्णै से ये काम हुआ है सहमत है तीसरा ये भव्य राम मंदिर सरकारी खजाने से नहीं देश के कोटी कोटी नागरी को ने पाई पाई दान देकर बनाया है सैमत है जब उस मंदिर की प्राण प्रतिष्टा हुई तो पिछले संतर साल में कॉंग्रेस ने जो भी पाप किये थे जो भी रुकावटे डाली थी उनके साथ क्यों ने जो भी डुकावटे डाली थी सब को माप करके राम मंदिर के जो ट्रस्टी है वो खुद कॉंग्रेस वालों के घर गए उनके पुराने पापों को माप कर दिया और उन्होंने कहा राम आपके भी है आप प्राण प्रतिष्टा में जुरूर पधारिये सम्मान के साथ बुलाया लेकिन उन्होंने इस निमंत्रण को भी खुरा दिया को बताएं वो कौन सा चुनावीत करना माथा जिसके दबाव में आपने राम मंदिर के प्राण प्रतिष्टा के निमंत्रण को ठुकरा दिया को कौन सी चुनावी खेल था कि आपने प्राण प्रतिष्टा के पवित्र कार्य को ठुकरा दिया कि कॉंग्रेस वाले कि इंडी गढ़मंदन वाले कि जो इसे चुनाव का मुद्दा कहते हैं उनके लिए चुनावी मुद्दा था देश के लिए के यह स्रथा का मुद्दा यह धैर्य की विजय का मुद्दा था कि यह directly तपशा का मुद्दा था कि लैप आपने अपने सरकार के समय दिन राज कि जब इसका हुरोत किया तब 21 चुनाव का मुद्वे के तहप आप कर रहे थे लेकिन आप राम भक्तों के आस्था देखिए मंदिर बना तो ये लोग इंडी गडबंधन वालों के घरप्राण पतिशा कामंतर देने के लिए खूद गए जिस खण के लिए करोडों करोडों देशवासी ने इंतिजार करे थे आप भुलाने पर उसकी तरब देखने नहीं गए पूरी दुनिया के राम भक्तों ने आपके इस अहंकार को देखा है आपकी चुनावी मंसा को देखा है ये चुनावी मंसा थी कि आपने प्राण प्रतिष्ठा का निमंतर ठुकरा दिया आपके लिए चुनाव का खेल है एक इस तरह की तुष्ठी करण की राजनीती थी भगवान राम को कालपनिक कहतर कॉंग्रेस इस वोट मैंक को खुश करना चाहती थी करता है थाजित नहिया थी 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 तुश कर राम प्राण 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 के राम कश्राण को खुश कर राम का राम का ये बालीत राफ्चा करत्ववान देवान प्राण